Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. आज के इस सेशन में 24 और 25 अगस्त का Current Affair डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए बहुत ही यूजफुल रहने वाली है। तो सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की महत्वपूर्ण सुर्खियों पर। यूपी में बनेगी देश की पहली एजुकेशन टाउनशिप। भारत ने गरबा नृत्य को यूनेस्को की सांस्कृतिक सूची में शामिल किए जाने के लिए किया नामित। विक्रम दोराईस्वामी इंग्लैंड में भारत के नए उच्चायुक्त नियुक्त। विजय शेखर शर्मा को वित्तीय सेवा मंच पेटीएम के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में फिर से किया गया नियुक्त। ऐतिहासिक इंडो फारसी तलवार सहित सात कलाकृतियां ब्रिटेन से आएंगी वापस, जी किशन रेड्डी ने किया ऐलान। भारत ने मंकी पॉक्स रोग के परीक्षण के लिए स्वदेशी रूप से विकसित पहली आरटी पीसीआर किट का किया शुभारंभ। भारत और ईरान ने समुद्र से यात्रा करने वालों के संबंध में समझौता ज्ञापन पर किए हस्ताक्षर। शहीद भगत सिंह के नाम पर होगा चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम, पंजाब हरियाणा सरकार में बनी सहमति। ब्लैक ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी यूज कर किसानों को बीज देने वाला झारखंड बना भारत का पहला राज्य। भारत ने 14 साल बाद जीता अंडर 18 एशियाई वॉलीबॉल पदक, दक्षिण कोरिया को दी मात। 10 भाषाओं में टॉपिक्स लॉन्च करने वाला पहला सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बना कू app. Thailand para badminton international भारतीय पैरा शटलर प्रमोद भगत और सुकांत कदम की जोड़ी ने जीता गोल्ड। देवाशीष मोहंती बने नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी के निदेशक। अब डिस्कस कर लेते हैं पिछली क्लास के बारे में। पिछली क्लास में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था, क्विक रिवीजन करेंगे। बिहार राज्य को मिथिला मखाने के लिए जीआई टैग दिया गया है। भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित हाइड्रोजन ईंधन सेल बस का शुभारंभ किया गया है डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी के द्वारा। और शुभारंभ कहाँ पर किया गया है तो पुणे में किया गया है। दीप सुप्रियम जो कि आगरा की रहने वाली हैं, इन्होंने मिस एलिट वर्ल्ड का खिताब जीत लिया है। राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल का शुभारंभ किया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। मोक्ष धाम योजना किसने शुरू की है तो इसे हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया है। यूईएफए चैंपियंस लीग खेलने वाली पहली भारतीय फुटबॉलर बन गई हैं मनीषा कल्याण। उल्ची फ्रीडम शील्ड अभ्यास में भाग ले रहे हैं दक्षिण कोरिया और अमेरिका और आयोजन किया जा रहा है इसका दक्षिण कोरिया में। पैंसठवें राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है कनाडा में।
केंद्र सरकार दिल्ली समेत देश भर के कितने अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान का नाम बदलने पर विचार कर रही है? कुल तेईस। आर्टेमिस थर्ड किस देश का क्रू मून लैंडिंग मिशन है? तो ये अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नासा का मिशन है, जिसे नासा द्वारा लॉन्च किया जाना है। अब डिस्कस करेंगे आज के सेशन के बारे में। देश की पहली एजुकेशन टाउनशिप कहाँ पर बनेगी? तो फ्रेंड्स आप सभी को याद रखना है, देश की पहली जो एजुकेशन टाउनशिप है ये बनाई जाएगी उत्तर प्रदेश में। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो एजुकेशन टाउनशिप का मतलब होता है एक ही जगह पर सभी प्रकार की शिक्षा वह कौशल विकास का प्रशिक्षण आसानी से उपलब्ध होना। पहली कहाँ पर खुलने वाली है? तो यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश में खुलेगी। और जो वर्तमान में जो यूपी के सीएम है ना योगी आदित्यनाथ जी, इन्होंने प्रदेश में ऐसी पांच टाउनशिप विकसित करने के निर्देश दिए हैं। अब डिस्कस कर लेते हैं देश का पहला लेटेस्ट Current Affair. सेमीकंडक्टर नीति की घोषणा करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो गुजरात बन गया है, जिसने हाल ही में सेमीकंडक्टर नीति की घोषणा की थी। भारत के पहले मस्तिष्क स्वास्थ्य क्लिनिक का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? बेंगलोर, कर्नाटक में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज का शुभारंभ कहाँ पर किया गया था? तो आप सभी को ज्ञात होगा, ये गुजरात में किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने भारत का पहला ओलंपिक मूल्य शिक्षा कार्यक्रम कहाँ पर शुरू किया? उड़ीसा में। भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व कहाँ पर बनाया जाएगा? तो इसे बनाया जाएगा लद्दाख में। फ्रेंड्स ये आगामी परीक्षा के लिए कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट थे जिनके बारे में आप सभी को याद रखना है। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप लोगों को क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। अगर क्लास अच्छी लग रही है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। गरबा नृत्य, गरबा क्या है जिसे यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में अंकित करने के लिए भारत द्वारा नामित किया गया है? तो फ्रेंड जो गरबा है ना, ये एक नृत्य है जो कहाँ पर फेमस है? तो ये सबसे ज़्यादा है गुजरात में। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस नृत्य के बारे में। फ्रेंड जो गरबा नृत्य है इसे 2022 के लिए नामित किया गया है। इसे पिछले वर्ष यानी कि 2021 में अमूर्त विश्व जो यूनेस्को की धरोहर सूची है ना, इसमें किसे शामिल किया गया था? दुर्गा पूजा को शामिल किया गया था। दुर्गा पूजा कहाँ की है? तो ये पश्चिम बंगाल की है।
डिस्कस करेंगे गरबा नृत्य के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन। गरबा गुजरात का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। यह नाम संस्कृत के गर्भदीप शब्द से बना है। गरबा नृत्य के लिए कम से कम दो सदस्यों का होना अनिवार्य होता है और इस नृत्य में डांडिया का प्रयोग किया जाता है। आगे डिस्कस करेंगे इसी से रिलेटेड। फ्रेंड्स, पहले इस, इसे किस नाम से जानते थे? तो पहले इसे जाना जाता था घट दीप गर्भ के नाम से इसे जाना जाता था। फिर बाद में वर्णलोप से यही शब्द गरबा बन गया। याद रखेंगे कहाँ पर है, गुजरात। अब डिस्कस कर लेते हैं स्पेशल डोज फॉर एग्जाम में। भारत में कुल कितने अमूर्त विश्व धरोहर हैं? तो चौदह हैं। किस राज्य के लिविंग रूट ब्रिज को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में शामिल किया गया था? तो आप सभी को ज्ञात होगा जो रबड़ के ब्रिज होते हैं ना, पुल, ये कहाँ के थे? तो मेघालय के। मेघालय के जो रू, लिविंग रूट ब्रिज थे ना, इन्हें यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में शामिल किया गया था। यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ये आपको देखने को मिलेगा पेरिस, फ्रांस में। पेरिस किस नदी के किनारे है? तो ये है सीन नदी के किनारे। अब आप लोगों को कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि आगामी जो ओलंपिक होने वाले हैं ना, वो पेरिस में कब होंगे। यूनेस्को की स्थापना की गई थी 1945 में। यूनेस्को के जो वर्तमान में महानिदेशक हैं वो हैं ओद्रे अजोले। अब आप लोगों को कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि डब्ल्यूटीओ की पहली महिला महानिदेशक कौन है। विश्व धरोहर दिवस कब मनाते हैं? 18 अप्रैल को। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सूची में भारत की कुल कितनी मिश्रित धरोहरें हैं? तो केवल एक है, जो कि है Kanchenjunga national park. Kanchenjunga national park किस राज्य में है? तो ये आपको देखने को मिलेगा सिक्किम में। किस शहर को यूनेस्को की क्रिएटिव सिटी नेटवर्क में शामिल किया गया है? श्रीनगर को। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, विक्रम दोराईस्वामी को किस देश में भारत का नया उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड, जो विक्रम हैं, जिन्हें आप सभी पिक में देख पा रहे होंगे, ये यूके में, यानी कि यूके में इन्हें भारत का नया उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। अब अन्य ऑप्शंस के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि चाइना में कौन है, बांग्लादेश में कौन है और नीदरलैंड में कौन है। तो सबसे पहला पॉइंट याद रखेंगे कि जो प्रणय वर्मा हैं, इन्हें भारत के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है बांग्लादेश में। हाल ही में इनकी नियुक्ति की गई थी, जिसके बारे में हम लोगों ने क्लास में डिस्कस भी किया था। वरिष्ठ राजनयिक नीरज संधू, इन्हें कहाँ बनाया गया है? तो इन्हें बनाया गया है नीदरलैंड में। कहाँ पर बनाया गया है फ्रेंड्स? याद रखेंगे नीदरलैंड में। प्रदीप कुमार रावत बने हैं भारत के जो राजदूत बने हैं, इन्हें बनाया गया है चाइना में। बारबाडोस में भारत का उच्चायुक्त बनाया गया है एस बालचंद्रन को। नेपाल में भारत के नए राजदूत बने हैं नवीन श्रीवास्तव। तो ये इतने पॉइंट आप सभी को याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, किस ऐप ने टॉपिक्स नामक एक इन ऐप फीचर की शुरुआत की है? तो इन ऐप फीचर की जो शुरुआत की गई है वो की गई है कू ऐप के द्वारा।
कू ऐप ने इसकी शुरुआत की है। फ्रेंड्स आप सभी को बता दें कि बहुभाषी social media platform Koo app, Koo app क्या है अगर आपसे पूछ लिया जाए तो याद रखेंगे ये बहुभाषी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। और कू ऐप ने 10 भाषाओं में टॉपिक्स नामक एक बेहतरीन इन ऐप फीचर की शुरुआत की है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय पुरुष वॉलीबॉल टीम ने एशियाई अंडर 18 चैंपियनशिप 2022 मैच में किस टीम को हराकर टूर्नामेंट में 14 साल बाद पदक हासिल किया है? तो भारत ने हाल ही में दक्षिण कोरिया को हराकर 14 साल बाद ये पदक हासिल किया है। इससे पहले भारत ने इस प्रतियोगिता में पदक जीता था 2008 में, और कौन सा पदक जीता था? तो कांस्य पदक भारत ने प्राप्त किया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर एक पॉइंट आप सभी याद रखेंगे जो कि न्यूज़ में रहा था, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप 2022 में कौन सा देश पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर रहा था? अमेरिका। जबकि भारत इस प्रतियोगिता में एक रजत पदक के साथ 33वें स्थान पर रहा था। भारत की तरफ से इस प्रतियोगिता में रजत पदक किसके द्वारा जीता गया था? नीरज चोपड़ा के द्वारा। अब आप लोगों को बताना है कि जो नीरज चोपड़ा है ना, इनका संबंध किस खेल से है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस देश के संग्रहालय ने भारत सरकार के साथ चोरी की गई 7 कलाकृतियों को भारत वापस लाने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए गए हैं? तो ये किए गए हैं स्कॉटलैंड सरकार के द्वारा। इसमें से दो पॉइंट आप सभी को याद रखने हैं कि 7 पुरा अवशेषों में से 14वीं सदी की औपचारिक इंडो फारसी तलवार और कानपुर के एक मंदिर से ली गई 11वीं सदी की नक्काशीदार पत्थर की चौखट इसमें शामिल है। ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने हैं क्योंकि आगामी परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। आगे डिस्कस कर लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट। मुफ्त में पीरियड प्रोडक्ट देने वाला पहला देश कौन सा बना है? तो स्कॉटलैंड बन गया है। राजधानी इसकी एडिनबर्ग है, जबकि मुद्रा है पाउंड स्टर्लिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसानों को बीज वितरित करने के लिए ब्लॉकचेन प्रणाली का उपयोग करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो ब्लॉकचेन प्रणाली का उपयोग करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है झारखंड। फ्रेंड्स, इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है पारदर्शी तरीके से बीजों और अन्य योजनाओं के वितरण को सक्षम बनाना है। साथ ही में आप सभी को ज्ञात होगा कि छत्तीसगढ़ सरकार ने ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने और मजबूत करने के लिए राज्य में 300 ग्रामीण औद्योगिक पार्क स्थापित करने की घोषणा की है और ये घोषणा हाल ही में छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत और किस देश ने दोनों देशों के बीच नाविकों की सुगम आवाजाही के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो फ्रेंड्स ये हस्ताक्षर भारत द्वारा किए गए हैं ईरान के साथ। आइए डिस्कस कर लेते हैं ईरान के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो जैसा कि आप सभी मैप में देख पा रहे होंगे, यहाँ आपको देखने को मिलेगा ईरान। ईरान की कैपिटल तेहरान है और ईरान में एक प्रमुख बंदरगाह है जिसका नाम आप सभी को याद रखना है चाबहार बंदरगाह। अगर आपसे पूछ लिया जाए ग्वादर बंदरगाह कहाँ पर है फ्रेंड्स, तो याद रखेंगे ये पाकिस्तान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस रोग के परीक्षण के लिए स्वदेशी रूप से विकसित पहली आरटीपीसीआर किट का शुभारंभ किया है? तो ये मंकी पॉक्स के लिए किया गया है। अब आप लोगों को कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि हाल ही में डब्ल्यू एच ओ द्वारा मंकी पॉक्स को कौन से दो नए नाम दिए गए थे, जिनका आंसर आप सभी कमेंट्स बॉक्स में देंगे। फ्रेंड्स जो ये टिक, किट है ना आरटीपीसीआर, इसे ट्रांस एशिया बायोमेडिकल्स द्वारा विकसित किया गया है और केंद्र सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार यानी कि अजय कुमार सूद द्वारा इसका अनावरण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम शहीद भगत सिंह के नाम पर रखा जाएगा? तो चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम अब बदल दिया जाएगा और इसका नाम होगा शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय शहीद भगत सिंह हवाई अड्डा। फ्रेंड जो भगत सिंह थे इनका जन्म 28 सितंबर 1907 को ब्रिटिश भारत के पंजाब प्रांत के जिले में हुआ था, जो वर्तमान में पाकिस्तान में है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किसे नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी के निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देवाशीष मोहंती को नियुक्त किया गया है, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। साथ ही में आप सभी एक पॉइंट यहाँ पर याद रखेंगे कि राजेश वर्मा को 18 अगस्त 2022 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, वित्तीय सेवा मंच पेटीएम के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे फिर से नियुक्त किया गया है? तो विजय शेखर शर्मा को फिर से नियुक्त कर दिया गया है। पेटीएम की स्थापना कब की गई थी फ्रेंड्स? तो पेटीएम की स्थापना की गई थी 2010 में। अगला क्वेश्चन है, थाईलैंड में आयोजित पैरा बैडमिंटन अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट में भारतीय युगल जोड़ी प्रमोद भगत और सुकांत कदम ने कौन सा पदक जीत लिया है? तो इन्होंने स्वर्ण पदक जीत लिया है। फ्रेंड जो पैरा बैडमिंटन अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट है इसका आयोजन किया गया था थाईलैंड में।
इसमें महिला एकल मुकाबले में तीन महिलाओं ने स्वर्ण पदक जीता है, जिसमें मनप्रीत कौर हैं, सॉरी मनदीप कौर हैं, मनीषा हैं और नित्या है। भारत ने थाईलैंड पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल में कुल सत्रह पदक जीते हैं, जिसमें चार स्वर्ण हैं, पाँच रजत हैं और आठ कांस्य पदक भारत ने प्राप्त किए हैं। अब डिस्कस कर लेते हैं top ten static GK question. Jawahar Sagar, Rana Sagar, Gandhi Sagar जलाशयों का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो चंबल नदी पर किया गया है। चंबल नदी कहाँ से निकलती है? तो ये मध्य प्रदेश के जानापाव पहाड़ी यानी कि महू से निकलती है। नीली क्रांति किससे रिलेटेड है? मत्स्य पालन से। भारत में सर्वाधिक हीरा किस स्थान से निकाला जाता है? तो ये पन्ना यानी कि मध्य प्रदेश से निकाला जाता है। पन्ना किस लिए प्रसिद्ध है? तो याद रखेंगे हीरो की खानों के लिए पन्ना भारत में प्रसिद्ध है। राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य लिए गए हैं रसिया के संविधान से। भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? न्यायमूर्ति श्री एच जे कानिया। अब आप लोग कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि वर्तमान में भारत के सीजेआई कौन है। सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? एम फातिमा बीबी। टकला मकान मरुस्थल किस देश में है? तो ये चीन और मंगोलिया की सीमा पर आप सभी को देखने को मिलेगा। मलेरिया की दवा कुनीन किस वृक्ष से प्राप्त की जाती है? सिनकोना से। एशियाई कप फुटबॉल टूर्नामेंट 2023 की मेजबानी कौन करने वाला है? तो चाइना करेगा। पिछली क्लास में आपसे जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनके आंसर देख लेते हैं एक बार। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस वायरस के वेरिएंट के लिए क्लैड सेकंड ए और क्लैड सेकंड बी नया नाम दिया है? मंकी पॉक्स के लिए। खबरों में रहा डोनी पोलो हवाई अड्डा का संबंध किस राज्य से है? तो फ्रेंड्स इसे बनाया जा रहा है अरुणाचल प्रदेश में। उत्तर प्रदेश के बारे में याद रखना है, जेवर एयरपोर्ट कहाँ बन रहा है? तो उत्तर प्रदेश में बन रहा है। पांच अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों वाला भारत का एकमात्र राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश है। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूंगा, यह कथन किसका था? बाल गंगाधर तिलक का। मुझ पर किया गया लाठी का एक एक प्रहार ब्रिटिश साम्राज्य के कफन में कील बनकर रहेगा, यह किसने कहा था? लाला लाजपत राय ने। अब आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन हैं जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। इनमें से किसने हाल ही में स्वास्थ्य स्वस्थ पर्यावरण को मानव मानव अधिकार घोषित कर दिया है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेमीकंडक्टर नीति की घोषणा करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, रबी की फसल कब से कब तक बोई जाती है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, the story of my experiment with truth किसकी आत्मकथा है? तो फ्रेंड्स इन सब के आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही क्लास को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।